नमस्कार दोस्तों, फिर से हमारे एक नए वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, ये हमारे पास ये देखिए PVC BORD का में कटी हुई सीएनसी है, जो सीएनसी के पल्ले बने हुए हैं। तो ये PVC BORD है, तो इसको कैसे इसमें pu paint करना है तो इसके प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। तो अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें हमारे नए नए वीडियो देखने के लिए। तो इसको सबसे पहले आपको इसमें अच्छे से फिलर वगैरह चेक कर लेनी है, जहाँ भी आपकी फिलर हो फिलर को बढ़िया से चेक कर लेनी है। फिलर चेक करने के बाद इसको अच्छे से इसको सैंडिंग कर लेनी है 150 नंबर से और 220 नंबर रेगमार से। तो इसको जो डिज़ाइन कटी हुई है, डिज़ाइन के अंदर भी आप किसी लकड़ी में लपेट कर या गोल रेगमार बनाकर उसको पूरी तरह से उसके डिज़ाइन के अंदर भी इसको अच्छे से रगड़ लेना है। रगड़ने के बाद फिर इसमें फिलर वगैरह सारी चेक करने के बाद ऊपर से भी इसको 150 नंबर और 220 नंबर से इसको अच्छे से सैंडिंग कर लेनी है। जब पूरी तरह से इसकी सैंडिंग कंप्लीट हो जाए तो इसको साफ़ कर तैयार कर लेना है। तैयार करने के बाद फिर आपको इसमें अगला प्रोसेस चालू करना है। तो इसको सबसे पहले सैंडिंग करना बढ़िया से अच्छे से ज़रूरी है। तो इसको साफ़ कर लेना। साफ़ करने के बाद फिर आपको सीलर बना लेना, जो वाइट सिरका पीयू का सीलर आता है। तो सिरका पीयू का सीलर वाइट बनाने का प्रोसेस ये देखिए, हमारे पास डेढ़ लीटर का सेट है। तो इसको कैसे माल को बनाना है, तो डेढ़ लीटर का ये सेट है। इसको डब्बे को खोल लेना है, क्योंकि हमें ये पूरा माल बनाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास दो पल्ले हैं, एक ही साइज़ के दो पल्ले हैं, दोनों तरफ माल हमको डालना है, इसमें दोनों तरफ माल पड़ेगा, तो इसलिए हमको डेढ़ लीटर पूरा सेट इसमें लग जाएगा। तो इसमें हमने पूरा माल डाल लिया और इसमें इसका जो ये हमको 500 ग्राम का हार्डनर मिलता है, हार्डनर भी हमको इसमें पूरा ही डाल देना है और उसी डब्बे में डालकर अच्छे से हिला लेना है, ताकि जो माल उसमें चिपका हुआ है वो माल उसमें पिघल कर साथ में आ जाए। तो उसको फिर उसी एक डब्बे में अलग निकाल पलट लेना है। तो ये देखिए इसमें ऐसे पलट लेना है और उसके बाद थिनर भी इसमें हमको ऐड करना होगा। जितना हमने 500 ग्राम के आसपास हार्डनर डाला तो उतना तकरीबन हम इसको हार्डनर के साथ हमको थिनर भी डालना होगा। तो ये देखिए ये पीयू थिनर है, पीयू थिनर डाल दें तो इसका हार्डनर जो सीलर का हार्डनर आता है सी टी एस सेवन आता है, तो इसका ध्यान रखने सी टी सेवन हार्डनर इसमें डलता है। तो इसमें दूसरा हार्डनर न डालें, इसका हार्डनर जो आता है वही हार्डनर डालें और ये थिनर डालने के बाद घोल को अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छे से पूरी तरह से इसमें मिक्स कर लें, बढ़िया से मिक्स कर लें तीनों घोल को अच्छे से। जब पूरी तरह से मिक्स हो जाए फिर इसके बाद आपको इसमें गन में डालकर आपको उस जो सीएनसी कटा हुआ आपका PVC BORD है उसके ऊपर पल्ले के ऊपर फिर ये सीलर को अप्लाई कर देना इस तरह से। तो सीलर को जब भी आप अप्लाई करेंगे तो इसमें चारों तरफ से अप्लाई करना होगा, ताकि जो सीएनसी की हमारी डिज़ाइन कटी हुई है डिज़ाइन के अंदर माल तभी जाएगा जब आप इसमें चारों तरफ से घूम घूम कर आपको स्प्रे करना पड़ेगा। एक तरफ से या दो तरफ से करेंगे तो बाकी एरिया में रह जाएगा। तो इसलिए सीएनसी जहाँ भी आपको सीएनसी में सीलर करना हो तो उसको चारों तरफ से आपको घूम के करना पड़ेगा, ताकि किसी तरफ से भी सीएनसी का जो डिज़ाइन है कहीं से भी ये न रह जाए कि कहीं माल ना पड़े। तो उसमें माल ज़रूर पड़े चारों तरफ से, इसलिए आपको घूम के उसमें पूरी तरह से माल इसमें डाल देना है, कहीं भी कम ज़्यादा ना रहे। बराबर से माल डालते रहना, साथ में टक्करें भी डालते रहना, कहीं भी टक्करें भी इसकी छूटने ना पाए बिल्कुल भी, तो बराबर से माल इसी तरह से डाल दें। तो इसमें इपॉक्सी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, इसमें आप डायरेक्ट सीलर डाल सकते हैं। तो ये देखिए इसी तरह से आपको बढ़िया से सीलर इसमें अप्लाई कर देना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी लोगों को ये पीवीसी बोर्ड में पीयू sirca pu का पेंट का करना पूरी तरह से समझ आ गया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।